Very good evening to all of students. कैसे हैं आप सभी लोग? मैं उम्मीद करता हूँ आप सभी लोग अच्छे होंगे। आज की जो वीडियो थोड़ी सी स्पेशल होने वाली है और थोड़ी सी आपके लिए इंपॉर्टेंट भी होने वाली है, क्योंकि एग्ज़ाम्स UP Board का I think 25 और 27 को लगा हुआ है, 27 I think लगा हुआ है, और cbse के लिए अभी आपके पास टाइम है, cbse वालों के लिए। तो मेरे पास कुछ क्वेरीज आ रही थी, कुछ स्टूडेंट्स कुछ जानना चाह रहे थे। कमेंट्स मैंने यहाँ पर अटैच करना उचित नहीं समझा, इसलिए मैं कमेंट्स को यहाँ पर अटैच नहीं कर रहा हूँ। डिफरेंट टाइप ऑफ वीडियोज़ में, कुछ बहुत पुरानी वीडियोज़ में भी मुझे लगातार इस टाइप के कमेंट्स अभी लेटेस्ट में भेजे जा रहे थे कि यहाँ पर आप देख पा रहे हैं, और ये एक्चुअली उन्हीं की क्वेरीज है जो मैंने यहाँ पर अटैच कर दी है कि पेपर छूट जाता है, कुछ याद नहीं आता है, हालाँकि पढ़ा हुआ सब है लेकिन उसके बाद भी एट एंड जब पेपर देख रहे हैं तो याद नहीं आ रहा है, आते हुए क्वेश्चंस नहीं हो पाते हैं। बिल्कुल ये बात एकदम सही है कि जब आपको क्वेश्चंस आते हैं और उसके बाद जब पेपर छूट जाता है तो शायद ये बहुत ही ज़्यादा दुख वाली बात होती है। टाइम मैनेज करना ये एक बड़ा इशू स्टूडेंट्स के सामने आ रहा है, समझ नहीं आ रहा है कि क्या करें। ये बात भी बिल्कुल सही है। आ, इन सारी चीज़ों को अगर मैं कंप्रेस करूँ तो फिर आ, मुझे जो लगता है वो ये समझ आ रहा है कि ये आपको कुछ एग्ज़ाम फोबिया या फिर एनजाइटी ऑफ एग्ज़ामिनेशन आप समझ सकते हैं कि एक थोड़ा सा चीज़ें हौच पौच हो रही हैं। देखो, डर लगना, जैसे डर लग रहा है, डर लगना तो स्वाभाविक सी बात है। कोई भी व्यक्ति पेपर अटेम्प्ट लेगा डेफिनेटली उसको डर लगेगा, कोई भी एक्स वाई जेड, क्योंकि पेपर से अगर आपका डर ही खत्म हो जाएगा हाँ तो, तो फिर पेपर का मतलब ही खत्म हो जाएगा। तो पेपर में डर लगना तो अच्छी बात है, और जो कि एक मतलब नॉर्मल सी चीज़ है, सभी को लगेगा। अगर मैं भी पेपर अटेम्प्ट लूँगा तो शायद मुझे भी कुछ थोड़ा सा तो डर मुझे भी लगेगा। लेकिन जो एक एनजाइटी आपको हो रही है वो एक थोड़ी सी गड़बड़ चीज़ है। जैसे कि आपने सब कुछ पढ़ा हुआ है फिर आपको कुछ याद नहीं आ रहा है, ये चीज़ें थोड़ी सी दिक्कत वाली हैं। फ़िलहाल मैं बता देता हूँ कि ये यहाँ पर जो बोर्ड लिखा गया, इस बोर्ड का मतलब आज की इस वीडियो में हम लोग दोनों ही बोर्ड कवर करेंगे, UP Board भी कवर करेंगे और साथ ही साथ CBSE Board भी कवर करेंगे। तो CBSE Board भी हम लोग कवर करेंगे, इन दोनों बोर्ड्स को हम लोग डिस्कस करेंगे। और सबसे इम्पॉर्टेंट बात हमारे लिए ये होगी कि how to attempt the full question paper, किस तरह से हम पूरा का पूरा question paper अटैम्प्ट लें। तो बारी-बारी से एक एक पॉइंट पर हम लोग डिस्कस करते चलेंगे ताकि चीज़ें आपको क्लियर कट समझ आएँ। सबसे पहले तो आपका जो कॉन्फिडेंस लेवल है वो आपका एकदम पीक पॉइंट पर होना चाहिए, आपको उसमें बिल्कुल भी ज़रा सी भी डरने की ज़रूरत नहीं है। यहाँ पर आप देख रहे हैं कि सब मिक्स हो जाता है, ये एग्ज़ाम टाइम पर बहुत कॉमन सी चीज़ है। अगर आपने पूरे साल सिस्टमेटिक पैटर्न पर पढ़ाई की हुई है तब तो डेफिनेटली आपको कोई दिक्कत नहीं होगी, लेकिन अगर आप इनिशियली अगर आपने स्टार्टिंग से एक स्ट्रेटजी के थ्रू पढ़ाई नहीं की हुई है तो फिर डेफिनेटली आपको दिक्कत होने वाली है। चीज़ें मिक्स हो जाती हैं, चीज़ें मिक्स होना लाजमी सी बात है क्योंकि इस टाइम पीरियड पर प्रेशर बहुत ज़्यादा होता है और प्रेशर ज़्यादा होने की वजह से इस तरीके की सिचुएशंस हमारे सामने जाहिर सी बात है कि आने लगती हैं। कुछ याद नहीं आता है, उसके याद ना आने का मुख्य रीज़न यही है क्योंकि जब आप एग्ज़ाम पेपर देखते हैं तो एग्ज़ाम पेपर में डेफिनेटली आपको पूरी बुक, मतलब जो भी आपके ट्वेंटी चैप्टर्स हैं, थर्टी चैप्टर्स हैं, वो पूरे कवर किए जा रहे हैं और इस वजह से क्या होता है कि आपको आपके दिमाग में चीज़ें हौच पौच होने लगती हैं और फिर जब चीज़ें हौच पौच होने लगती हैं तो फिर यहाँ पर आप देख रहे हैं आई जस्ट स्टडी दिस, बिल्कुल आपको याद आता है कि मैंने तो बिल्कुल अभी अभी मैंने इसे पढ़ा था, सारी रात जाग करके पढ़ाई करना, इस तरीके की चीज़ें जब होने लगती हैं या फिर एक साथ कई सब्जेक्ट्स को हम कंसीडर कर रहे हैं तो फिर इस तरीके की चीज़ें होने लगती हैं कि I just study this, I don't remember, मुझे याद नहीं आ रहा है कि मैंने क्या पढ़ा था, question paper आपके सामने है, आपको लगता है कि हाँ मैंने ये पढ़ा था, लेकिन आपको ये नहीं याद आता है कि मैंने क्या पढ़ा था। आई थिंक नो वेट, मतलब आप समझ रहे हैं ना, इस टाइप की जो चीज़ें हैं वो थोड़ा सा आ, आ, मतलब यही चीज़ें टाइम मैनेजमेंट को जन्म देती हैं। फिर भी परेशान होने वाली कोई बात नहीं है। यहाँ पर आप याद रखेंगे कि मैंने आपको सब कुछ पढ़ाया है और बहुत सिस्टमेटिक पढ़ाया है। मैं भी आज के इस वीडियो में, इस वीडियो में नहीं, एक नेक्स्ट वीडियो मिलेगा, तो जो अभी हाल ही में पेपर रिलीज़ हुआ मैं आपको दिखाऊंगा कि जिस पैटर्न पर मैं पढ़ाता था, जो चीज़ें बुक्स में नहीं है लेकिन मेरे पढ़ाए हुए पैटर्न पर ही वो डायरेक्टली cbse के थ्रू चीज़ें पूछी जा रही हैं। तो उस सारी चीज़ों को हम लोग डिस्कस करेंगे। परेशान होने वाली कोई बात नहीं है, चीज़ों में बिल्कुल भी पैनिक नहीं होना है। एक कॉन्फिडेंस लेवल को थोड़ा सा बूस्टअप करते रहना है खुद से ही कि आपने पूरे साल अच्छे से पढ़ाई की है, मैंने आपको पढ़ाया और आपने अच्छे से पढ़ा, तो फिर डेफिनेटली आपको इस तरह की चीज़ें देखने को नहीं मिलेंगी। आप question paper, अनसॉल्व पेपर बहुत ही सिस्टमेटिक मैं आपको पढ़ाता चल रहा था। जब जितनी भी ऑफलाइन क्लासेस हुई उन सारी ही ऑफलाइन क्लासेस में मैंने आपको बहुत ज़्यादा सिस्टमेटिक पढ़ाया ताकि चीज़ें आप अच्छे से गेन कर पाएँ। कंसेप्ट मैप, अब आपको समझ आता होगा कि आखिरकार मैं इतना कंसेप्ट मैप पर क्यों फोकस करता था, क्योंकि ये वो लास्ट मोमेंट होता है जिसमें इतना ज़्यादा प्रेशर होता है कि अच्छा बच्चा भी जो होता है वो भी थोड़ा सा कहीं ना कहीं डगमगाने लगता है। खैर कोई बात नहीं है, परेशानी वाली कोई बात नहीं है, आपको थोड़ा सा पेशेंस रखना है, पैनिक नहीं होना है और चीज़ों को आहिस्ता आहिस्ता कंसीडर करना है। आप बस अपने माइंड में ये याद रखेंगे कि जो मैंने आपको पढ़ा है डेफिनेटली आपके हाथ में पेपर आएगा, आपको बिल्कुल भी ऐसा फील नहीं होगा कि कोई चीज़ ऐसी भी है जो मैंने आपको नहीं पढ़ाई हुई है। एवरीथिंग, सब कुछ, मैं ड्रॉप कुछ नहीं कराता था और जो भी चीज़ें रही हैं वो एकदम सिस्टमेटिक पैटर्न पर रही हैं। अब हो क्या रहा है कि आप इतना ज़्यादा पैनिक हो रहे हैं कि उस पैनिक की कंडीशन में आपको कुछ याद नहीं हो पा रहा है, मतलब याद नहीं हो पा रहा है मतलब चीज़ें आपके दिमाग में है लेकिन सब मिक्स हो रही हैं। तो इन चीज़ों को सिस्टमेटिक पैटर्न पर थोड़ा सा अरेंज करने की कोशिश करेंगे। इस समय जो आपके ब्रेन की स्थिति है वो बिल्कुल उसी पैटर्न पर आप समझ लीजिए जैसे कि घर में चीज़ें बिल्कुल अस्त व्यस्त हैं, और जब चीज़ें अस्त व्यस्त होती हैं तो फिर क्या होता है, अब अगर अगर मान लेते हैं कि अगर आपको कोई बर्तन चाहिए तो वो अगर आप बर्तन वाली अलमीरा में देखेंगे तो जाहिर सी बात है कि वहाँ पर आपको मिल जाएगा। लेकिन अगर आप वो बर्तन वाली अलमीरा छोड़ करके कपड़ों वाली अलमीरा में देखेंगे तो फिर क्लोथ अलमीरा में आपको पॉट थोड़ा ही मिलेगा। सेम प्रोसेस अभी जो सिचुएशन चल रही है वो एक्चुअली आपके दिमाग की भी यही चल रही है। इतना सब कुछ यहाँ भर गया है फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ और इतना एवरीथिंग कि अब चीज़ें मिक्सअप हो रही हैं। बात फिर वही है, अगर आप चीज़ों को बहुत सिस्टमेटिक अरेंज कर लेंगे और कॉन्फिडेंस लेवल को लूज़ नहीं होने देंगे। मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग तो ये है, मुझे अटल बिहारी वाजपेयी जी की दो पंक्तियाँ याद आती हैं कि ओछेपन से कोई बड़ा नहीं होता और टूटे मन से कोई खड़ा नहीं होता। अगर आप बार बार इस चीज़ को चैन करते रहेंगे कि नहीं सर मैं मिक्स चीज़ें मिक्स हो रही हैं, मेरा पेपर छूट रहा है, मैं पेपर अटैम्प्ट नहीं ले पा रहा, तो फिर डेफिनेटली आप थोड़ा सा प्रॉब्लम में आ जाएंगे। मुझे लगातार कमेंट सेक्शन में कमेंट देखने को मिल रहे थे और मैंने कहा भी था कि मैं जल्द ही एक वीडियो इस पर अपलोड करूँगा। तो तमाम स्टूडेंट्स जिनकी रिक्वायरमेंट थी, ये वीडियो स्पेशली उन्हीं के लिए है। एक चीज़ बिल्कुल ये जो आप बार बार मुझे कमेंट कर रहे थे कि सर मेरा पेपर छूट रहा है, मैं चीज़ों को याद नहीं कर पा रहा हूँ, चीज़ें मिक्स हो रही हैं, बिल्कुल अपने दिमाग से निकाल दीजिए। अच्छी तरीके से अपने आप को थोड़ा सा बूस्टअप करेंगे खुद से ही, मुझसे नहीं, अपने आप को खुद से बूस्टअप करेंगे कि जो सर ने पढ़ाया है वो मैंने पढ़ा है। और डेफिनेटली आप सब लोग पढ़ने वाले बच्चे हैं, क्योंकि मेरे कॉन्टेक्ट में जितने भी लोग रहते हैं वो सब पढ़ने वाले होते हैं। बहुत ज़्यादा मीडियम क्वालिटी का बच्चा या फिर वो बच्चे जो चीज़ों को थोड़ा सा लेट कैच करते हैं वो मेरे टच में नहीं रह पाते हैं। अगर आप लोग मेरे टच में हैं, डेफिनेटली अगर आप मुझसे फ़ोन पर बात कर रहे हैं और वेरियस चीज़ें किसी भी पोर्टल से आप मुझसे अगर मेरे कॉन्टैक्ट में हैं, मेल के थ्रू हैं या किसी भी प्रोसेस से, तो फिर डेफिनेटली यूट्यूब के थ्रू भी अगर आप मुझसे कॉन्टैक्ट में हैं तो आप बिल्कुल भी आपको पैनिक होने की ज़रूरत नहीं है। अच्छा, ये जो स्थितियाँ आ रही हैं, इन स्थितियों को किस तरीके से मेंटेन किया जाता है, तो यहाँ पर कुछ फाइव स्टेप्स आपको देख रहे हैं, देखने को मिल रहे हैं। क्लास टेस्ट पर मैं बहुत ज़्यादा फोकस करता था। तब जब मैं आपको बोलता था कि बेटा क्लास टेस्ट अटैम्प्ट लेना है तो आपको लगता था कि टाइम वेस्टिंग प्रोसेस है, हमारी तो घर में ही सेल्फ स्टडी चल रही है, सेल्फ प्रिपरेशन चल रही है। क्लास टेस्ट के बाद में फिर आपका असेसमेंट मंथली होता था। क्लास टेस्ट तो मुझे लग रहा है कि हर फिफ्टीन डेज में ही हम लोग कंप्लीट करते थे। फिर असेसमेंट हर मंथ और टू मंथ में होता था। क्वार्टरली एग्जाम्स आपके होते थे, हाफ ईयरली एग्जाम्स होते थे, और प्री बोर्ड तो कुछ स्कूल्स में दो और कुछ स्कूल्स में तीन तक प्री बोर्ड रन कराए जाते हैं। ये सारी सिचुएशंस जो होती हैं ये कोई टाइम वेस्टिंग प्रोसेस नहीं है, ये बस इसलिए प्रॉपर रन कराए जाते हैं ताकि आपकी प्रैक्टिस बने, आपको पता हो कि किस तरह से पेपर हमको अटैम्प्ट लेना है, क्या किस तरह से कॉपी लिखनी है। ये शायद लास्ट मोमेंट पर मैं कॉपी लिखने का पैटर्न नहीं आपको बता पाया था कि किस तरह से कॉपी लिखी जाती है। खैर कोई बात नहीं, लास्ट मोमेंट जो स्ट्रेटजी है आज हम लोग इसको डिस्कस करने वाले हैं, क्योंकि ये चीज़ें अब हमारे हाथ से निकल चुकी हैं, इसलिए अब इन पर विचार करने से कोई खास बेनिफिट आपको मिलने वाला भी नहीं है। तो अब हम लोग सबसे पहले क्या करने वाले हैं, UP Board का class12th का mathematics का पेपर अटैम्प्ट लेंगे। आ, इसमें CBSE Board का भी पेपर अटैच है, लेकिन सबसे पहले हम लोग UP Board का पेपर अटैम्प्ट लेने की कोशिश करेंगे। मैं यहाँ पर केवल ये बताऊँगा किस तरह से आपको पेपर अटैम्प्ट लेना है और जो भी डाउट्स हैं, जो भी क्वेरीज हैं, उन सबको मैं यहाँ पर क्लियर करने की कोशिश करूँगा। तो सबसे पहला तो आपको क्या करना होता है कि जब भी आप question paper ये, अ, 2022 में आप देख पा रहे हैं, ये 2022 में ये पेपर डिस्कस किया गया है। 2022 में पेपर डिस्कस किया गया है और 100 मार्क्स का UP Board में पेपर होता है। यहाँ पर पेपर कोड भी आप देख रहे हैं लिखा हुआ है। ये सेट सेवन में डिस्कस किया गया है, इसी को हम डिस्कस कर रहे हैं, ठीक है। मैं पूरा यहाँ पर सॉल्व करके आपको नहीं बता रहा हूँ, बस बता रहा हूँ कि किस तरह से पेपर अटैम्प्ट लेना है ताकि आप मैक्सिमम क्वेश्चंस को टच कर पाएँ। देखो, एक तो सबसे पहले बात यह है कि स्टूडेंट्स के मन में ये डाउट होता है कि पेपर सीरियल वाइज अटैम्प्ट लेना है या फिर जो आता है वो पहले अटैम्प्ट लेना है। सिस्टमैटिक पैटर्न तो यही होता है कि आप पेपर को सीरियल वाइज ही अटैम्प्ट लें। कैसे अटैम्प्ट लेना है? सीरियल वाइज, मतलब सबसे पहले क्वेश्चन नंबर वन, फिर क्वेश्चन नंबर टू, फिर क्वेश्चन नंबर थ्री, फिर क्वेश्चन नंबर फोर, फिर क्वेश्चन नंबर फाइव, इस तरह से आपको अटैम्प्ट लेना होता है, ठीक है। लेकिन बाई चांस अगर हम आ, हमें पेपर नहीं आता है, देखो सबसे पहले तो आपके हाथ में पेपर आता है तो देखो यहाँ पर लिखा गया है फर्स्ट फिफ्टीन मिनट, साफ साफ मेंशन किया गया first fifteen minutes time has been allotted for the candidates to read the question paper, ठीक है। ये इंस्ट्रक्शन UP Board में भी अब आपको 15 मिनट्स एक्स्ट्रा मिलते हैं, ठीक है। आपके हाथ में question paper आएगा, आपका सबसे पहला काम क्या होगा कि आप पूरे पेपर को ओवरटर्न करेंगे, पलटेंगे और पलटने के बाद आप देखेंगे कि पेपर किस तरह का आपसे पूछा जा रहा है। यहाँ पर आप जानते हैं क्वेश्चन नंबर वन objective होता है, कई बार लीनियर प्रॉब्लम बेस्ड भी आ जाता है, फिर क्वेश्चन नंबर टू भी वन मार्क्स बेस्ड होता है, क्वेश्चन नंबर थ्री टू मार्क्स का होता है, क्वेश्चन नंबर फोर भी टू मार्क्स का होता है और उसके बाद से अब जो है स्थितियाँ यहाँ पर UP Board में बदल जाती हैं। क्वेश्चन नंबर फाइव जो है वो फाइव मार्क्स का होता है और इसके अंदर फाइव पार्ट्स करने होते हैं, जबकि सिक्स क्वेश्चंस आपको गिवन होते हैं, मतलब एक चॉइस होती है। तो अगर हम क्वेश्चन नंबर फाइव को देखें तो क्वेश्चन नंबर फाइव हमारे पास डायरेक्टली ट्वेंटी फाइव मार्क्स का कवर कर रहा है। फिर हम लोग देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सिक्स, और क्वेश्चन नंबर सिक्स को अगर हम देखें तो क्वेश्चन नंबर सिक्स में भी आपको फाइव पार्ट्स ही अटेम्प्ट लेने होते हैं, आपको टोटल सिक्स क्वेश्चंस गिवन होते हैं, एक आपके पास चॉइस होती है। ओवरऑल मिला करके ये भी कितना स्कोर करता है, ट्वेंटी फाइव। अब अगर हम ध्यान से देखें तो क्वेश्चन नंबर वन से हमारे फाइव मार्क्स कवर हो रहे थे, दिखा भी देता हूं मैं आपको। क्वेश्चन नंबर टू जो था, क्वेश्चन नंबर टू से ऑल पार्ट्स करने हैं और यहाँ पर कितने पार्ट गिवन है, A B C D E, मतलब फाइव मार्क्स यहाँ से, फाइव मार्क्स क्वेश्चन नंबर वन से, फाइव मार्क्स क्वेश्चन नंबर टू से, टेन मार्क्स हो गए। अब वहां से हम टेन मार्क्स कवर कर रहे हैं। जाहिर सी बात है कि अब अगर जैसे क्वेश्चन नंबर वन है, सेकंड का पार्ट है, अगर आप इस क्वेश्चन को अटेम्प्ट ले रहे हैं तो एटलीस्ट आपको फोर स्टेप फाइव स्टेप्स तो लिखने ही लिखने हैं, मतलब एक पेज का ये सोल्यूशन अभी आपका चला जाएगा इसका, कम से कम एक पेज का, दो पेज भी हो सकते हैं। अब आप इसको टू पेजेस का पेपर सोल्यूशन आप अटेम्प्ट लेंगे और इसमें आपको स्कोर होगा वन मार्क्स, जबकि यहाँ पर अगर आप देख रहे हैं तो हमारे पास सीधे क्वेश्चन नंबर यहाँ पर फाइव आप देख रहे हैं, यहाँ पर एक क्वेश्चन अगर आप अटेम्प्ट ले रहे हैं तो आपको डायरेक्टली कितना मिल रहा है, फाइव मार्क्स। तो स्ट्रेटजी हमें इस तरीके से अडॉप्ट करनी है कि हमारे लॉन्ग नहीं मिस होने चाहिए। अच्छा, फाइव और सिक्स, क्वेश्चन नंबर फाइव और सिक्स से डायरेक्टली अगर हम इन दोनों को अटैच करा देते हैं तो हमें टोटल मिल रहे हैं फिफ्टी मार्क्स। और आप जानते हैं पास होने के लिए हंड्रेड में हमको कितना चाहिए, थर्टी थ्री चाहिए। फिलहाल हम लोग पासिंग मार्क्स के लिए नहीं, हम लोग ये कवर करने की कोशिश कर रहे हैं कि स्ट्रेटेजी किस तरह से अडॉप्ट की जाए ताकि हम ईजिली पास भी हो जाएं और हम हाईएस्ट मार्क्स, जो हाईएस्ट मार्क्स हैं उसको हम स्कोर कर पाएँ। तो फाइव और सिक्स को मिला करके हमको एक बात समझ आती है कि फिफ्टी मार्क्स हमारा स्कोर हो रहा है। अब सिक्स के बाद सेवेंथ नंबर देखते हैं, केवल एक पार्ट करना है, दो पार्ट आपको गिवन है ए और बी, ठीक है। ये एट मार्क्स का है, यानी क्वेश्चन नंबर सेवन आपको मिलता है eight marks, question number eighth भी आपको मिलता है एट मार्क्स और क्वेश्चन नंबर नाइन्थ भी आपको मिलता है एट मार्क्स, ठीक है। तो यहाँ से अगर हम इन तीन क्वेश्चंस को मिला देते हैं तो हमारा पूरा कवर हो रहा है कितना, ट्वेंटी फोर मार्क्स। कितना कवर हो रहा है, ट्वेंटी फोर मार्क्स। अब देखो मेरे हिसाब से क्या है कि जब आपके हाथ में question paper है, सबसे पहले आपको क्या करना है, आपको question paper को पूरा ओवरटर्न करना है। फिफ्टीन मिनट्स आपको मिल रहे हैं। अच्छी तरीके से question paper को देखो कि कौन से क्वेश्चन अच्छे से आते हैं, ठीक है। अगर एक छोटा सा मैं एग्जांपल बस आपको दे रहा हूँ और कुछ नहीं है। अगर आपके सामने कोई एक व्यक्ति आता है जिसने बहुत अच्छे से अपने आप को वेल मेंटेन कर रखा है, अच्छे से उसका ड्रेसअप है और हर चीज़ वेल मेंटेन है, ये एक पर्सन ए रहा हमारे पास और एक पर्सन बी है जो कि बहुत ही ज़्यादा वेल मेंटेन नहीं दिख रहा है, उसके बाल एकदम उलझे हुए हैं, उसका ड्रेस ठीक नहीं है, तो आप किस पर्सन को ज़्यादा पसंद करेंगे? जाहिर सी बात है आपका आंसर होगा सर ए को। जानते हैं क्यों? क्योंकि first impression is the last impression. अब हो सकता है कि बी ज़्यादा टैलेंटेड हो, ज़्यादा बुद्धिमान हो एक ही कंपैरिजन में, लेकिन जो इनिशियली हमें चीज़ें देखने को मिल रही हैं उस इनिशियल कंडीशन में तो हम ए की तरफ ज़्यादा अट्रैक्ट होंगे कंपैरिजन टू दी बी. तो इसी बात को याद रखेंगे कि जब हम लोग यहाँ पर पेपर अटेम्प्ट ले रहे होते हैं तो उसमें ना ही आपका कॉपी में नाम होता है और ना ही आपका वहाँ फोटो लगा हुआ है। आपकी जो हैंड राइटिंग है, आपका जो सोल्यूशन है, असल में वही आपका रिप्रेजेंटेटिव है। मतलब आप क्या हैं ये आपके सोल्यूशन से पता चलेगा। अब आ, मैं अभी आपको इनिशियली बता रहा था कि सिस्टमेटिक पैटर्न तो ये होता है कि हमको सीरियल वाइज ही पेपर अटेम्प्ट लेना है, लेकिन होता क्या है ना कि जैसे कई बार मान लेते हैं कि हमारी कमांड उतनी अच्छी नहीं है, यानी इनिशियली जो हमको क्वेश्चन नंबर वन और टू जो हमको देखने को मिल रहा है वो उतना सिस्टमेटिक नहीं आ रहा है। जैसे क्वेश्चन नंबर वन ही है, पता चला कि आपने क्वेश्चन नंबर वन का पार्ट ए अटेम्प्ट लिया और वही गलत कर दिया, यानी स्टार्टिंग में जो आपने फाइव क्वेश्चन अटेम्प्ट लिए, फाइव क्वेश्चन में आपके तीन क्वेश्चन डायरेक्टली गलत हो गए। इसमें कुछ लिखना नहीं है, objective type question है, आपको सीधे टिक करना है। तो जाहिर सी बात है कि टीचर का एक थोड़ा सा एक निगेटिव इमेज बनने लगती है स्टूडेंट के प्रति कि यार इस बच्चे को तो ये चीज़ भी नहीं पता है। अब आप सोचिए कि जो objective questions होते हैं वो एक सिंपल सी मतलब स्ट्रेटजी बेस्ड, मतलब लीनियर प्रॉब्लम, मतलब कंसेप्ट बेस्ड हैं। अगर आपका कंसेप्ट ही नहीं क्लियर है तो फिर बताइए आगे की थ्योरी को देखने का क्या ही मतलब बनता है। इसलिए अगर आपकी, अगर आपको सारे क्वेश्चंस अच्छे से तैयार हैं तब तो आप सीरियल वाइज पेपर को अटेम्प्ट लें, अदरवाइज मैं आपको जो बता रहा हूँ आप वो करेंगे। आप सबसे पहले पूरे पेपर को देखें, फिर उसके बाद आपको जो क्वेश्चन सबसे अच्छे से आते हों उनको आप सबसे पहले अटेम्प्ट लेंगे। यानी स्टार्टिंग के चार से पाँच क्वेश्चन आपके वो जाने चाहिए जिस जो बिल्कुल फ्लॉलेस हो। फ्लॉलेस मतलब एरर फ्री हो, उसमें किसी भी तरीके कोई एरर क्रिएट ही नहीं होना चाहिए। कम से कम चार से पाँच क्वेश्चन इस तरीके के जाने चाहिए। फिर बीच में जो आपको नहीं आते हैं आप उनको इन्वॉल्व करेंगे, और फिर लास्ट मोमेंट पर भी आपके लगभग आठ दस क्वेश्चन उसी पैटर्न पर जाने चाहिए जिसमें कि किसी भी तरीके के कोई एरर क्रिएट नहीं होने पाए। अब मेरे हिसाब से क्या है कि क्वेश्चन नंबर वन, टू, थ्री और फोर, क्या कहा, question number one, question number two, question number three और क्वेश्चन नंबर फोर, इन चार क्वेश्चंस को आप लास्ट में अटेम्प्ट लें तो आपके लिए ज़्यादा बेहतर होगा। सबसे पहले जो हम फर्स्ट प्रायोरिटी रखेंगे वो फर्स्ट प्रायोरिटी रखेंगे क्वेश्चन नंबर एट्थ की। किसकी? क्वेश्चन नंबर एट्थ की फर्स्ट प्रायोरिटी रखेंगे, नाइन्थ की, क्वेश्चन नंबर नाइन्थ की फर्स्ट प्रायोरिटी, फिर एट्थ, फिर सेवेंथ। ठीक है, यानी कुल मिलाकर के सेवेंथ, एट्थ, नाइन्थ पर हमको फोकस करना है क्योंकि ये डायरेक्टली 24 मार्क्स कवर कर रहे हैं। इसके बाद क्वेश्चन नंबर सिक्स और क्वेश्चन नंबर फाइव को कवर करना है, ये टोटल 50 मार्क्स कवर कर रहे हैं। उसके बाद जो हमारे पास समय मिलेगा हम उनको कवर करने की कोशिश करेंगे उतने, अ, मतलब बचे हुए समय में। अच्छा, एक चीज़ मैंने और भी देखी जिसे कोई क्वेश्चन स्टूडेंट्स को बहुत अच्छे से आता है, मान लेते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन्थ ले लिया हमने, ठीक है, जाहिर सी बात है मैंने अच्छे से तैयारी कराई थी और मैं अनसॉल्व भी आपको रन कराता चल रहा था, मैं बार बार बोल रहा था कि अनसॉल्व की कॉपी अच्छे से तैयार कर लेंगे क्योंकि ये लगभग 70 टू 80% पेपर रिपीटेड ही होते हैं। देखो मैंने आपको इंपॉर्टेंट टिक करवाया तो मैंने कहा था कि डेफिनेट इंटीग्रल, डेफिनेट इंटीग्रल से आपको क्वेश्चन मिलने वाला है। अब जैसे क्वेश्चन नंबर नाइन्थ का पार्ट भी आप देख रहे हैं, ये अच्छे से मैंने तैयार कर रहा हूँ, इस टाइप के लगभग पाँच क्वेश्चन की मैंने पूरी सीरीज बताई थी। अब नाइन्थ का पार्ट भी करना तो कोई एक ही है, लेकिन कई बार देखने को मिलता है जैसे स्टूडेंट्स को नाइन्थ का पार्ट भी बहुत अच्छे से आता है, नाइन्थ के पार्ट भी से उन्होंने शुरुआत की, मगर अब इसको इतना ज़्यादा इलेबरेट करते चले जा रहे हैं कि पता चल रहा है कि इसके इलेबरेशन में दो क्वेश्चन हमारे छूट गए। तो चीज़ों को बैलेंस करके रखना है। ये जो आपका प्री बोर्ड होता है या जो आपका हाफ ईयरली है, क्वार्टरली है, इसमें बेसिकली आपकी क्या तैयारी चल रही है और how to express my views, क्योंकि आपके पास जो समय आपको उतने ही समय में अपनी पूरी बात को एक्सप्लेन भी करना है, कुछ गड़बड़ घोटाला भी नहीं होना चाहिए।
तो इन चीज़ों पर थोड़ा सा ध्यान देंगे। जो मैंने आपको फेयर कॉपी बनवाई है, उस फेयर कॉपी मैंने सिस्टमेटिक आपको बताया कि किस तरह से question paper को अटैम्प्ट लेना है। कुछ चीज़ें हमारे पास फिक्स होंगी, जैसे matrix बेस्ड क्वेश्चन आपको एट मार्क्स का मिलना ही मिलना है। यानी matrix में सिस्टम ऑफ लीनियर इक्वेशन, क्या कहा, सिस्टम ऑफ लीनियर इक्वेशन से आपको कंफर्म एक क्वेश्चन मिलेगा। इवन देन अगर मैं matrix की बात करूं तो matrix अगर आप पूरे पेपर में देखेंगे तो कम से कम टेन टू फिफ्टीन मार्क्स बिल्कुल पेपर जब बहुत ही ज़्यादा रद्दी क्वालिटी का बनेगा, रद्दी इन द सेंस मतलब matrix से जब बहुत कम पूछा जाएगा तब आपका टेन मार्क्स का, अदरवाइज टेन टू फिफ्टीन मार्क्स आपके ईजिली कवर हो जाएंगे। एक क्वेश्चन आपको सिस्टम ऑफ लीनियर इक्वेशन आप देख लेना, मैंने अनसॉल्व लगवाया भी है और ये सारे क्वेश्चन मैंने आपको लगवा भी दिए हैं। अगर आप यहीं इसी पेपर को देखें तो क्वेश्चन नंबर सेवन और क्वेश्चन नंबर एट्थ, एट्थ में देखो एट मार्क्स का एक क्वेश्चन दिख रहा है, सेवन्थ में देखो ये एक, एक क्वेश्चन देखने को मिल रहा है, ठीक है। तो कुल मिलाकर के सिक्सटीन क्वेश्चन तो डायरेक्टली सेवन और एट से ही हो गए। तो कुछ टॉपिक्स को हम ईजिली कवर कर सकते हैं, जैसे matrix आसान सा टॉपिक है, ईजिली कवर हो जाएगा। Matrix के बाद डेफिनेट इंटीग्रल, क्या कहा, डेफिनेट इंटीग्रल। फिर डेफिनेट इंटीग्रल के बाद में आपके पास आ जाता है हम्म, एक एलपीपी, कौन सा एलपीपी, फाइव मार्क्स का एक क्वेश्चन कंफर्म है आपको मिलेगा ही मिलेगा। अगर आप इन तीन टॉपिक्स को भी तैयार कर लेते हैं तो इन तीन टॉपिक्स से आप पास तो इजीली हो जाएंगे, कोई नहीं रोक सकता है, आप इजीली पास हो जाएंगे। उसके अलावा जो भी थोड़े बहुत टॉपिक्स बचे हुए हैं, जैसे कि डिफ्रेंसिएशन हो गया, कौन सा डिफ्रेंसिएशन, ये देखो एक क्वेश्चन आपको सीधे एट मार्क्स में देखने को मिल रहा है डिफ्रेंसिएशन का, ठीक है। तो ये तमाम चीज़ें हैं, अगर हम स्ट्रेटजी के थ्रू चलेंगे तो हम इजीली पास हो सकते हैं और पेपर छूटने नहीं पाएगा। थोड़ा सा प्रैक्टिस की ज़रूरत रहेगी, और अगर प्रैक्टिस नहीं भी कर पा रहे हैं तो जैसे आपका, आपने दो बार तीन बार पेपर अटैम्प्ट लिया, आपका पेपर छूट रहा है, तो अब आपको एक चीज़ ये समझ आ रही है कि हमको जितना हम लिख रहे हैं लॉन्ग क्वेश्चंस को जितना समय दे रहे हैं उतना समय में लॉन्ग को नहीं देना है। देखो आपका लॉन्ग ज़्यादातर जो छूटता है वो आपका लॉन्ग छूट जाता है। इसका रीज़न क्या होता है, क्योंकि आप शॉर्ट पे जब अटैम्प्ट लेना शुरू करते हैं तो शॉर्ट को आप अपने हिसाब से अटैम्प्ट लेते हैं, यानी वो वन मार्क्स का पूछा जा रहा है और आप उसको इतना ज़्यादा डिटेल में वहाँ पर सोल्यूशन देते हैं कि लॉन्ग आपके छूट जाते हैं। इसलिए मैं आपको बार बार बोल रहा हूँ कि आप लॉन्ग से स्टार्ट करें। तो फिर अब जैसे ये है, अगर आप आपका इसमें मतलब लास्ट मोमेंट पर अगर आपका पेपर छूट भी रहा तो आप easily A B C D E पूरा क्वेश्चन लिखने की ज़रूरत नहीं होती है, आप सीधे स्केच पेन से लिखें आंसर फर्स्ट और जो भी ऑप्शन आपका सही है, मान लेते हैं ए, ए का फर्स्ट का ए, फर्स्ट के ए का मान लेते हैं पार्ट थर्ड सही है, ऐसा हमने एज्यूम कर लिया। तो फिर ये, फिर दूसरा हमने लिखा आंसर टू फर्स्ट का बी है, फर्स्ट का बी है, और इसका मान लेते हैं कि फोर्थ ऑप्शन सही है तो फोर्थ लिख दिया। तो इसमें समय नहीं बर्बाद होगा, क्योंकि देखो ये objective type question है, यहाँ पर आपका सोल्यूशन नहीं देखा जाएगा। आप चाहे अंधी मारें और चाहे आपको आंसर पता हो तब आप टिक कर दें, मेरी बात समझ रहे हैं। तो यहाँ पर बेसिकली इंटेंशन ये है that you have to choose the correct option, आपको एक सही आंसर का क्या करना है, चुनाव करना है, ये आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है। अब इसमें मैं देखता हूँ कि स्टूडेंट्स मतलब एमसीक्यू को इतना ज़्यादा बढ़ाते चले जा रहे हैं, इतना ज़्यादा उसको एलेबरेट कर रहे हैं, उसका डिस्क्रिप्शन दे रहे हैं, जबकि वो वन मार्क्स का क्वेश्चन है। फिर अगर आप देखेंगे तो क्वेश्चन नंबर टू से जब शुरुआत होती है तो क्वेश्चन नंबर टू में आपको लीनियर बेस्ड क्वेश्चंस देखने को मिलते हैं, लीनियर प्रॉब्लम्स। अब लीनियर प्रॉब्लम्स में उसकी जो आ, मतलब वर्थ है, जो क्वेश्चन की जो वर्थ है, जो क्वेश्चन की एक्चुअली वैल्यू है, वो वन मार्क्स है। लेकिन मैं देखता हूँ स्टूडेंट्स उसको इतना ज़्यादा बढ़ा करके दे, इतना ज़्यादा उसको एक्सप्लेन कर देता हूँ, उसका एक्सप्लेनेशन इतना ज़्यादा हो जाता है कि फिर यही जो वन वन मार्क्स के क्वेश्चन है, यही असल में बाद में आपको दिक्कत करने लगते हैं और आपका लॉन्ग छूटता है। इसलिए मैं आपको बता रहा हूँ कि आपको शुरुआत कहाँ से करनी है। सबसे पहले वेरी लॉन्ग, सबसे पहले वेरी लॉन्ग, कोई मार्क्स नहीं कट होगा। मैं यहाँ पर कॉपी अपलोड करके दिखा नहीं सकता हूँ, लेकिन मेरी कोशिश रहेगी कि मैं एक कॉपी अपलोड करके आपको दिखा भी दूँ कि जब हम लोग कॉपीज चेक करते हैं तो कॉपीज चेक करते वक्त असल में किस तरीके का फॉर्मेट हमको दिया जाता है। कहीं पर भी किसी भी तरीके से कोई गड़बड़ घोटाला होने नहीं पाता और इस बात का कोई मतलब नहीं कि आप कौन सा क्वेश्चन पहले कर रहे हैं, कौन सा क्वेश्चन बाद में कर रहे हैं। सबसे पहले फर्स्ट प्रायोरिटी पर वेरी लॉन्ग, सेकंड प्रायोरिटी पर फिर लॉन्ग, फिर थर्ड प्रायोरिटी पर शॉर्ट और फिर फोर्थ में आ जाता है आपका वेरी शॉर्ट। इसी स्ट्रेटजी को फॉलो करेंगे। एक और नोट पॉइंट वाली बात याद रखेंगे कि जो, जो जिन क्वेश्चंस में प्रूफ करना हो, जैसे ये देखो, अगर आप यहाँ पर देखेंगे तो ये थर्ड का पार्ट बी साफ साफ लिखा गया है, for for two invertible matrices A and B of order and prove that. ये मैंने प्रूफ भी कराया है आपको। ये प्रूवमेंट वाले क्वेश्चंस आप बिल्कुल मतलब कंफर्म है कि आपको अटेम्प्ट लेना ही लेना है। अगर कहीं पर आपको वैल्यू बेस्ड क्वेश्चंस दिख रहे हैं, कौन से वैल्यू बेस्ड क्वेश्चंस, और कहीं पर आपको प्रूवमेंट वाले क्वेश्चंस दिख रहे हैं, तो आप प्रायोरिटी किसको देंगे? प्रूवमेंट वाले क्वेश्चंस को देंगे। ऐसा इसलिए क्योंकि आपको पता है कि आपको प्रूफ करके क्या लाना है, और इसके बाद अब मुझे एक्सप्लेन करने की जरूरत नहीं है क्योंकि आप समझदार हैं। जैसे फोर्थ में अगर आप देखेंगे पार्ट बी, देखो ये क्या है, आ, ये वैल्यू बेस्ड क्वेश्चन, उसमें साफ साफ लिखा है find the value of alpha. अब देखो कई बार क्या होता है कि इस टाइप के क्वेश्चंस को अटेम्प्ट लेने में हमसे गड़बड़ी हो जाती है, क्योंकि कई बार क्या होता है कि माइंड थोड़ा सा इधर उधर कहीं डाइवर्ट हुआ और जहां माइंड डाइवर्ट हुआ वहीं से जो है पूरा प्रोसेस गड़बड़ा जाता है, समझ रहे हैं। इसलिए आपको क्या करना है, आपको वैल्यू बेस्ड क्वेश्चंस अगर चॉइस है और उस चॉइस में आपके पास प्रूवमेंट बेस्ड क्वेश्चंस हैं तो फिर आप उनको वेरीफाई बेस्ड क्वेश्चंस आप अटेम्प्ट लेंगे, वैल्यू बेस्ड क्वेश्चंस को ड्रॉप करने की कोशिश करेंगे, क्योंकि उसमें आपको पता है कि आपको आंसर क्या लाना और आप जानते हैं कि आंसर कैसे लाया जाता है। तो फिलहाल मैं जो आज की इस वीडियो में particular UP board based students को एक्सप्लेन कर पा रहा हूँ वो अभी आप समझ रहे हैं। कुछ चीज़ों पर हम लोगों ने चर्चा कर ली है, जैसे कि सबसे पहले हमको question number seventh eighth ninth attempt लेना है, फिर फिफ्थ सिक्स पर फोकस करना है, लॉन्ग हमारे कवर हो जाएंगे। अगर इन तीनों को हम मिला दें तो फिफ्टी और प्लस ट्वेंटी फोर यानी सेवेंटी फोर मार्क्स तो हमारे ईजिली कवर हो पा रहे हैं। और फिर जो शॉर्ट, अब आपके पास समय भी होगा, वॉच भी होगी, आपको पता है कि अगर हमें तीस मिनट मिल रहे हैं तो तीस मिनट में how to attempt the question number one two three four, चार क्वेश्चंस बचेंगे, आप इजीली अटेम्प्ट ले सकते हैं।
सबसे पहले 75 क्वेश्चन अटेम्प्ट लेने की कोशिश करेंगे। क्वेश्चन कोई भी आपको ड्रॉप नहीं करना है। It's doesn't matter whether you know the answer और नॉट. अगर आप बोर्ड में पास होना चाहते हैं तो आपको सारे क्वेश्चंस अटेम्प्ट लेने पड़ेंगे। आप ये याद रखें, खाली कॉपी में कोई भी आपको मार्क्स नहीं देगा, ठीक है। स्टेप मार्किंग होती है। कैसी मार्किंग होती है? स्टेप मार्किंग होती है। और स्टेप मार्किंग का मतलब अभी आप समझ रहे हैं क्या होता है। अगर स्टेप है तो मार्किंग है, अगर स्टेप्स ही नहीं है तो मार्किंग किस चीज़ की होगी। जो कई बार मैंने स्टूडेंट्स को देखा है कि वो ब्लैंक कॉपी छोड़ करके चले आ रहे हैं, क्वेश्चंस को अटैम्प्ट ही नहीं ले रहे हैं, वो बोल रहे हैं कि हमको आता ही नहीं है। मैंने इसीलिए आपको लिखने का पूरा तरीका बताया है। सबसे पहले क्वेश्चन में गिवन that क्या दिया गया है, फिर एम लिखते हैं और फिर सोल्यूशन लिखते हैं। तो अगर आप ये तीन स्टेप भी कर रहे हैं और अगर आपका फाइव मार्क्स का क्वेश्चन है तो टीचर हंस करके आपको एक नंबर ईजिली दे देगा, ठीक है, क्योंकि वे ऑफ राइटिंग का भी आपको मार्क्स मिलता है। तो दो तीन चीज़ें जो हम लोगों ने चर्चा कर ली है, जैसे लॉन्ग को वेरी लॉन्ग सबसे पहले फर्स्ट प्रायोरिटी, फिर लॉन्ग, फिर उसके बाद में शॉर्ट, फिर वेरी शॉर्ट, ये हमारी स्ट्रेटजी। फिर दूसरे प्रोसेस में हमने आपको क्या बताया, दूसरे प्रोसेस में मैंने आपको बताया हुआ है कि आपको प्रूवमेंट वाले क्वेश्चंस को प्रायोरिटी देना है comparison to the value based questions. Third priority में हमने आपको क्या बताया है, थर्ड प्रायोरिटी में मैंने आपको बताया हुआ है कि आपको बिल्कुल भी हौच पौच नहीं करना है, टाइम अपने पास रखेंगे और वॉच अपने पास रखेंगे, टाइम का पूरा ख्याल रखेंगे और चीज़ों को इस पैटर्न पर अटेम्प्ट लेना है ताकि हमारा मैक्सिमम मार्क्स स्कोर हो पाए। और इस, इस सीरीज़ में इन दो तीन चैप्टर्स को थोड़ा सा ज़्यादा फोकस करेंगे, चार चैप्टर्स पांच चैप्टर्स मैंने इंपॉर्टेंट टिक भी करवाए होंगे। फॉर्मूलाज तो बिल्कुल mathematics का बैकबोन है, क्या है बैकबोन है, फॉर्मूलाज mathematics का बैकबोन है। डिफरेंशिएशन और integration बेस्ड formulas ऑलरेडी मैं अपलोड कर चुका हूँ, आपने देख लिया होगा वीडियो, मैंने कहा भी था कि उसको बार बार वॉच करते रहेंगे तो फॉर्मूलाज आप नहीं भूलेंगे। इसी के साथ में ट्रिग्नोमेट्री बेस्ड फॉर्मूलाज और शायद इनवर्स ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन, पता नहीं है मुझे, आ, आ, मैं कोशिश करूंगा कि एक सेपरेट प्लेलिस्ट बना दूं फॉर्मूलाज के लिए जिसमें कि सारे फॉर्मूलाज बेस्ड वीडियोस भी मैं वहां पर एक साथ कलेक्शन आपको मिल जाए वहां से। तो ये रही UP Board की पूरी बात। और अब हम लोग बढ़ेंगे किसकी तरफ, CBSE Board की तरफ। याद रखेंगे UP Board का पैटर्न अलग है और CBSE Board का पैटर्न अलग है। तो ये UP Board के पैटर्न के अकॉर्डिंग मैंने भी चीज़ों को एक्सप्लेन किया और अब हम लोग बढ़ रहे हैं CBSE Board की तरफ। तो CBSE Board के पेपर किस तरीके से डिस्कस होगा उसको हम लोग डिस्कस करेंगे और यहाँ पर हमें किस तरीके की स्ट्रेटजी फॉलो करनी है उसको भी हम लोग समझेंगे। अब इस कड़ी में अगर हम देखते हैं तो ये प्रैक्टिस क्वेश्चन मैंने पूरा question paper भी दो यहाँ पर अपलोड कर रखे हैं। आप दोनों पेपर अगर आपके पास टाइम हो तो अटेम्प्ट लेने की कोशिश करना। ये जनरल इंस्ट्रक्शंस आपके सामने रहे और जनरल इंस्ट्रक्शन में आप जानते हैं कि यहाँ पर आपको फाइव सेक्शन देखने को मिलते हैं। कितने? Five section, A B C D E. देखिए CBSE Board का क्या है कि हर साल पैटर्न चेंज होता है, हर साल चेंज हो रहा है, ठीक है। इसलिए पिछले अगर आप पैटर्न देखेंगे तो उसमें आपको कुछ अलग पैटर्न देखने को मिलेगा, इस बार अलग पैटर्न है। लास्ट ईयर तो जो अपने पास था वो टर्म वन टर्म टू करके था, इस बार फिर से टर्म वन टर्म टू की स्ट्रेटजी को खत्म कर दिया गया है। यहाँ पर आप देख रहे हैं सेक्शन ए में 18 एमसीक्यू बेस्ड क्वेश्चंस और 2 असर्शन बेस्ड क्वेश्चंस देखने को मिल रहे हैं। सेक्शन बी जो है वो five mark five very short answers होंगे जो कि असल में टू मार्क्स बेस्ड होंगे। अब देखो cbse में जो पेपर छूटने का मुख्य कारण है वो ये दो हिस्से जा रहे हैं। एमसीक्यू को हम इतना ज़्यादा टाइम दे रहे हैं कि एमसीक्यू की वजह से बाकी सारे हमारे पोर्शंस जो हैं वो थोड़े से ड्रॉप हो रहे हैं। तो याद रखेंगे एमसीक्यू में एक चीज़ आपको जो फोकस करना है वो ये कि you have to choose the correct option, आपको उसे एक्सप्लेन नहीं करना है। अब कई बार मैंने देखा है कि एक क्वेश्चन लिखा होता है और इसके नीचे चार ऑप्शन दे रहे हैं। स्टूडेंट्स क्या कर रहे हैं, उनको सॉल्व करने की जरूरत नहीं है। मैंने ढेरों टाइम्स कहा है, I told to thousands of the times to all the students that no one has need to solve the question. किसी को भी ज़रूरत नहीं है कि वो क्वेश्चन को सॉल्व करे, क्योंकि वो एमसीक्यू बेस्ड क्वेश्चन है। You have, you just have to choose the correct option. तुमको एक सिंपल सा एक ऑप्शन को क्या करना है, चूज करना है, लेकिन उसके बाद भी स्टूडेंट्स जो हैं नहीं मानते हैं। अब उसको सॉल्व करेंगे, जब उसका एक्सप्लेनेशन देते हैं तो एक्सप्लेनेशन में आंसर कुछ और आ रहा है और फिर आंसर टिक कुछ और कर रहे हैं। अब जब तुम दो अलग-अलग आंसर दोगे टीचर को तो भैया ये टीचर की चॉइस है कि टीचर किसको सही करता है। वो चाहे तो ऑप्शन को भी सही कर सकता है, वो चाहे तो एक्सप्लेनेशन को भी सही कर सकता है। और जब आप बार-बार एक्सप्लेन कर रहे हैं तो फिर यहाँ से चीज़ें जो है ना थोड़ा सा आपके हाथ से मिस होने लगेंगी। इसके बाद सेक्शन बी, सेक्शन सी आ जाता है, six short answer type questions, three marks, फिर फाइव मार्क्स। CBSE Board में जो हाईएस्ट मार्क्स जाता है वो फाइव मार्क्स का ही क्वेश्चन जाता है, जिसमें कि आपको फोर लॉन्ग देखने को मिल रहे हैं और उसके बाद में आ, ये आपको थ्री जो है वो casestudy बेस्ड क्वेश्चंस देखने को मिल रहे हैं। अब इस ये जो cbse के स्टूडेंट्स हैं इनके लिए जो दर्द भरी बात है वो दो सेक्शन है। एक तो हो आपका एमसीक्यू बेस्ड क्वेश्चंस यानी नंबर टू, और दूसरा आपका आ जा रहा है casestudy बेस्ड क्वेश्चंस यानी सेक्शन ई। यानी सेक्शन ए और सेक्शन ई, ये दो सेक्शन मिल करके पूरे के पूरे पेपर को चौपट करने का प्रयास कर रहे हैं। फिलहाल UP Board की स्ट्रेटजी अलग और CBSE Board की स्ट्रेटजी अलग है। हमें क्या करना है, CBSE Board में आपको फुल्ली फोकस करना है, क्योंकि आपका जो पेपर है वो देखो एक्चुअली कितने मार्क्स का है, एट्टी मार्क्स का। इसलिए आपको पास होने के लिए रिटर्न में चाहिए कितने मार्क्स, ट्वेंटी सिक्स मार्क्स। कितने मार्क्स चाहिए, ट्वेंटी सिक्स मार्क्स चाहिए। तो आपको बेसिकली क्या करना है, twenty six marks score, first priority that we have to score this twenty six marks. इसके लिए आप एटीन एमसीक्यू, क्या एटीन एमसीक्यू सबसे पहले कवर करने की कोशिश करेंगे, और एटीन एमसीक्यू आप इजीली कवर कर ले जाएंगे, मुझे नहीं लग रहा है कहीं कोई दिक्कत होने वाली है। एटीन एमसीक्यू को मैं उम्मीद करता हूं कि अगर आप थर्टी मिनट्स भी इन पर स्पेंड कर रहे हैं दैट इज सफिशिएंट। अदरवाइज आपको सॉल्व नहीं करना है, और अगर सॉल्व करना भी है तो वो रफली सॉल्व करना, मैं फिर आपको बोल रहा हूँ, आप इन क्वेश्चंस को रफ में सॉल्व करेंगे और रफ में सॉल्व करने के बाद बस अगर मान लेते हैं कि क्वेश्चन नंबर वन का अगर ऑप्शन, अ, डी सही जा रहा है तो बस आप सीधे ऑप्शन डी टिक करेंगे और उसके बाद आगे बढ़ेंगे। आपको पूरा एक्सप्लेनेशन वहाँ पर नहीं देना है। आप हर क्वेश्चन को वहाँ अगर सॉल्व करके दिखाएंगे तो फिर डेफिनेटली आप जो है प्रॉब्लम में आ जाएंगे। ये मीन डेविएशन ये क्लास इलेवेंथ का है, ये ट्वेल्थ का मुझे लग रहा है पेपर ही नहीं है।
प्रैक्टिस पेपर यहाँ लिखा हुआ है क्योंकि ये क्वेश्चन तो क्लास इलेवेंथ का है, mean deviation about mean, twelfth का तो नहीं है। फिलहाल जो भी हो, ये पेपर अभी आपके सामने लगा हुआ है, लग तो रहा है ट्वेल्थ का ही है। खैर जो भी हो अभी आप देख लेना। और ये प्रैक्टिस पेपर है पूरा। यहाँ पर आपके पास भी सेम स्ट्रेटजी होगी। आप सबसे पहले क्या करेंगे कि जैसे ही आपको question paper मिलेगा आप question paper को देखेंगे, पूरा पेपर सबसे पहले आपको देखना है। और जो आपके लिए टेंशन वाली बात है वो देखिए सेक्शन ई है, यहाँ पर देखो सेक्शन ई, फिर casestudy का आया और casestudy में भी आप देख रहे हैं। हालांकि casestudy के मैंने सारे वीडियोस बनाए हुए हैं और आपको बिल्कुल भी पजल्ड होने की ज़रूरत नहीं है। casestudy कोई नई चीज़ नहीं है, बस क्वेश्चन को थोड़ा सा घुमा करके पूछा जा रहा है और कुछ नहीं है। तो आपको क्या करना है, सबसे पहले question paper मिलेगा तो question paper को ओवरटर्न करना है, पूरा पेपर आपको पलटना है। और पूरा पेपर पलटने के बाद आप सिंपली क्या करेंगे तो तीन casestudy अभी आपको देखने को मिल रहे हैं। तो आपको पूरा पेपर पलटने के बाद अब आपको क्या करना है, सेक्शन ए से स्टार्ट करना है। सबसे पहले 18 एमसीक्यू कवर करेंगे। 18 एमसीक्यू के बाद में फिर आप डायरेक्टली लॉन्ग पर आएंगे। किस पर आएंगे, 18 एमसीक्यू सबसे पहले आपको कवर करना है। 18 एमसीक्यू कवर करने के बाद फिर आप किस पर आएंगे, सीधे लॉन्ग क्वेश्चंस पर आ जाएंगे। लॉन्ग क्वेश्चंस का मतलब हुआ कि आप कवर करेंगे सीधे सेक्शन डी। कौन सा सेक्शन डी, जो कि 5 मार्क्स कवर करेगा। अगर हमें 18 एमसीक्यू हमारे कवर हो रहे हैं और प्लस यहाँ से 20 मार्क्स कवर हो रहे हैं तो अभी आप देख रहे हैं कि 38, मतलब ईजिली पास होना कुछ बहुत ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड नहीं होगा। और थोड़ा सा स्पीड मेंटेन करके रखेंगे, क्योंकि मैं देख रहा हूँ कि स्टूडेंट्स क्या है कि 1 मार्क्स और 2 मार्क्स ये दो सेक्शन और casestudy तो कई बार तो स्टूडेंट्स टच ही नहीं कर पा रहे हैं। ऐसा बिल्कुल भी नहीं करना है, हर क्वेश्चन को अटैम्प्ट लेना है। मैं बार बार बोल रहा हूँ कि लीनियर बेस्ड क्वेश्चंस हैं, स्टेप मार्किंग होगी, अगर स्टेप से नहीं है तो फिर मार्किंग किस चीज़ की होगी। इसलिए आपको पूरा का पूरा फोकस किस पर करना है, आपको फुल्ली फोकस करना है किस चीज़ पर, आपको फुल्ली फोकस करना है टाइम मैनेजमेंट पर। तो आप क्या करेंगे, 18 MCQ plus 2 assertion based questions, वो भी असर्शन बेस्ड क्वेश्चंस भी टिक मार्किंग बेस्ड हैं। और इसके बाद फिर हमें क्या करना है, डायरेक्टली आगे प्रोसीड करेंगे लॉन्ग के लिए, यानी सेक्शन डी, फिर सेक्शन डी के बाद में सेक्शन सी, सेक्शन सी के बाद में सेक्शन बी, और फिर उसके बाद में casestudy बेस्ड क्वेश्चंस। ठीक है, हालांकि मेरे हिसाब से अगर आप सेक्शन ए को कवर करने के बाद सेक्शन डी कवर करते हैं और ई, मतलब सेक्शन डी यानी पॉइंट ई, और उसके बाद अगर आपको टाइम मिले तो थोड़ा सा आप सेक्शन एफ को देखना। casestudy बेस्ड क्वेश्चंस क्या है, 12 मार्क्स कवर करेंगे, टफ नहीं है, लेकिन हाँ एक थोड़ा सा एक फोबिया बन गया है, लोगों को लगता है casestudy टफ है, casestudy टफ है, केवल लैंग्वेज घुमाई जा रही है, बाकी कुछ नहीं है। लगभग क्वेश्चंस आपकी शीट से ही आपको देखने को मिलेंगे। तो मेरी जो वो स्ट्रेटजी है वो मेरे हिसाब से ये है कि सेक्शन ए कवर करें, फिर सेक्शन डी कवर करें, फिर सेक्शन ई कवर करें। और अगर आप सेक्शन ई कवर कर लेते हैं तो फिर जाहिर सी बात है कि 12 मार्क्स वहाँ से मिल करके टोटल आपका 50 मार्क्स कवर कर लेगा। कितना मार्क्स कवर कर लेगा, 50 मार्क्स। कितना मार्क्स कवर कर लेगा, 50 मार्क्स।
अच्छा, ये जो प्रैक्टिस पेपर है ये एक्चुअली क्लास इलेवेंथ का है। किस क्लास का है ये? क्लास इलेवेंथ का है। किस क्लास का है? क्लास इलेवेंथ का है, ठीक है। तो इसको अटेम्प्ट नहीं लेना है, ठीक है, इस पेपर को अटेम्प्ट नहीं लेना है। ये क्लास इलेवेंथ का प्रैक्टिस पेपर है, ठीक है, इस पेपर को अटेम्प्ट नहीं लेंगे प्रैक्टिस पेपर को, लेकिन पैटर्न सेम है, पैटर्न सेम है। तो जो हम लोग डिस्कस कर रहे हैं वो भी आपको स्ट्रेटेजी समझ आ रही होगी। सबसे पहले क्या करना है, सेक्शन ए कवर करेंगे, फिर सेक्शन डी कवर करेंगे, फिर सेक्शन ई कवर करेंगे और फिर उसके बाद बी और सी की तरफ रुख करेंगे। पूरा पेपर अटेम्प्ट लेना है, कोई भी क्वेश्चन ड्रॉप नहीं करना है, स्टेप मार्किंग है, हर चीज़ मैंने बता रखी है। फिलहाल इस प्रैक्टिस पेपर से हम लोग आगे आते हैं क्योंकि ये क्लास इलेवेंथ का प्रैक्टिस पेपर है, तो इसको डिस्कस करने से कोई खास बेनिफिट है भी नहीं, ठीक है। तो ये यहाँ से आगे आते हैं। पैटर्न दोनों का सेम ही है क्योंकि जो ट्वेल्थ का पैटर्न होता है उसी के अकॉर्डिंग हमें इलेवेंथ का पैटर्न प्रिपेयर करना होता है। ये देख सकते हैं, ये कंफर्म है class12 का पेपर है। तो ये class12 का एक प्रैक्टिस पेपर है, सेक्शन ए वही चीज़ है जो वहाँ पर हम देख रहे थे। सेक्शन ई के पास तीन casestudy बेस्ड क्वेश्चंस देखने को मिलेंगे जो कि फोर फोर मार्क्स के होंगे, ट्वेल्व मार्क्स। सेक्शन डी के पास चार आपको लॉन्ग मिलेंगे जो कि असल में फाइव मार्क्स के होंगे, और फिर सेक्शन बी और सी थ्री मार्क्स और टू मार्क्स बेस्ड, और सेक्शन ए जो होगा वो एमसीक्यू बेस्ड क्वेश्चंस होगा जिसमें एटीन एमसीक्यू और plus two assertion based questions. तो आपको सिंपली क्या करना है कि इनको अब जैसे ये है क्वेश्चन नंबर वन अभी आपका रहा, अगर आप इसे इंटीग्रेट करेंगे तो कितना टाइम लगना है यार, अगर सिस्टमेटिक एक्सप्लेन करके देखोगे तो ज़्यादा जाहिर सी बात है समय लगेगा, अदरवाइज रफली इसको फटाफट सॉल्व करना है और सॉल्व करके you have to just find out the value of the K easily, मतलब कुछ बहुत ज़्यादा टेंशन नहीं है। क्वेश्चन नंबर टू आप जानते हैं condition for perpendicular. Condition for perpendicular का मतलब ये हुआ कि टू टू जा फोर और यहाँ से माइनस लैम्डा और यहाँ से माइनस फोर, तो ये कैंसिल हुआ तो लैम्डा की वैल्यू क्या आ रही है अपने पास, लैम्डा की वैल्यू जीरो, और मुझे लग रहा है कि ये शायद एमसीक्यू में हम लोगों को मिला भी था। तो मतलब इतना fast track high speed calculation और हाई स्पीड कैलकुलेशन की मदद से डेफिनेटली जो है हम चीज़ों को ईजिली अटैम्प्ट ले पाएंगे। तो हमारा जो इंटेंशन है वो ये है कि किसी भी पैटर्न पर हमारा, आ, पेपर छूटना नहीं चाहिए, क्वेश्चन कोई भी ड्रॉप नहीं करना है। सबसे पहले सेक्शन ए कवर करना है जिसमें कि हम लोग ट्वेंटी मार्क्स कवर करेंगे। एक्सप्लेनेशन नहीं देना है, सिंपली जैसे क्वेश्चन नंबर एटीन है तो आपको एक करेक्ट ऑप्शन चुन लेना है। ये आप पेपर अटेम्प्ट लेने की कोशिश करना खुद से ही, मैं इसको यहाँ पर सॉल्व नहीं करा रहा हूँ लेकिन मैंने ये अटैच कर दिया है। इसके बाद आपको सेक्शन डी देखना है, फिर सेक्शन ई देखना है। casestudy बेस्ड क्वेश्चंस यहाँ के देख लेते हैं। casestudy बेस्ड क्वेश्चंस बहुत ज़्यादा हमको टफ मिलने वाले नहीं है, बस वो एक फोबिया बना हुआ है कि वो टफ होते हैं और इसलिए चीज़ें आपको थोड़ी सी टफ समझ आ रही होंगी। बाकी आप देख सकते हैं, ये देखो थर्टी सेवन नंबर, ये मैंने क्लास में आपको सॉल्व कराया, आपको पता होगा, और इसकी मैंने आपको एक शीट भी दे रखी है। कंसेप्ट मैप अच्छी तरीके से पढ़ना, कंसेप्ट मैप यहाँ पर एकदम वरदान साबित होंगे। ये क्वेश्चन भी मैंने आपको सॉल्व कराया है, probability बेस्ड क्वेश्चन, और probability का तो कोई भी क्वेश्चन आपका ड्रॉप होना ही नहीं चाहिए। एक क्वेश्चन probability से casestudy में मिलेगा।
मेरे हिसाब से इस साल casestudy बेस्ड क्वेश्चन एक probability से आना चाहिए। तो एक क्वेश्चन अगर वहाँ से आता है तो डेफिनेटली आपका फोर मार्क्स तो कंफर्म है। और यहाँ पर अगर हम देखें तो probability के दो क्वेश्चंस हैं, एक ये और एक ये भी आप देख रहे हैं probability डेंसिटी फंक्शन से जनरेट किया गया है। तो कुल मिलाकर के पेपर बहुत ज़्यादा टफ नहीं है। अगर हम चीज़ों को सिस्टमेटिक अरेंज करते चलेंगे और एक प्लानिंग से बढ़ेंगे तो डेफिनेटली हमें ग्रोथ मिलेगी। फिलहाल आज के लिए बस इतना ही रखते हैं, मिलते हैं फिर किसी नेक्स्ट क्लास में कुछ न्यू प्रॉब्लम्स के साथ में। Thank you so much to all of you and as always may God bless you all.